हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं आपके अपने चैनल Truck Spark में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं Tata Ultra T dot sixteen C X model का आज अपन कंप्लीट रिव्यू करने जा रहे हैं। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। तो शुरुआत कर लेते हैं दोस्तों इसके इंजन इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। इसके अंदर जो इंजन है टाटा का 3.3 लीटर BS6 engine इसके अंदर यूज़ किया हुआ है, जो कि फोर सिलेंडर फोर सिलेंडर इंजन है। टर्बो चार्ज इंटरकूल्ड इंजन इसके अंदर यूज़ किया हुआ है, जो कि 155 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करता है 2600 आरपीएम के ऊपर और 450 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है 1400 से लेके 2200 आरपीएम के ऊपर। गियर बॉक्स की बात करूँ तो यहाँ पे आपको G five double zero gear box इसके अंदर यूज़ किया हुआ है, जो कि six forward plus one reverse के साथ आपको देखने को मिल जाता है। वहीं बात करें इसके क्लच की तो यहाँ पे आपको 330 एम mm का सिंगल ड्राई प्लेट टाइप का फ्रिक्शन क्लच इसके अंदर यूज किया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ स्पेसिफिकेशन है और वीडियो को पॉज करके यहाँ पे आप इजीली इसके अंदर देख सकते हैं। इसके अंदर जो इंजन है टाटा का फ्यूल एफिशिएंट इंजन 3.3 लीटर इसके अंदर यूज किया हुआ है। अब शुरुआत अब बात करें दोस्तों इसके फ्रंट फेस से, तो फ्रंट फेस देखिए तो कुछ इस तरह का निकल के आता है, जिसमें आपको एरोडायनेमिक शेप यहाँ पे आपको देखने मिल जाती है। काफ़ी लार्ज विंड स्क्रीन, ऊपर की साइड आपको प्रॉक्सिमिटी मिरर, साथ में यहाँ पे आपको ड्यूल वाइपर देखने को मिल जाती है उसको क्लीन करने के लिए। नीचे की साइड देखिए तो यहाँ पे आपको टाटा की badging, ultra dot sixteen T sixteen की बैजिंग यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। कम काफ़ी शानदार लुक। और इसके साथ नीचे की साइड देखें तो टाटा का लोगो यहाँ पे भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है। तो फ्रंट का ओवरऑल लुक देख काफ़ी बोल्ड लुक्स के साथ इसको टाटा ने लॉन्च किया है। काफ़ी शानदार, काफ़ी आकर्षक लुक यहाँ पे आपको देखने मिल जाता है। मैं बात करूँ दोस्तों इसके हेडलैम्प्स की, तो यहाँ पे आपको clear lens headlamps based headlamps इसके अंदर यूज़ किए हुए हैं, जो कि ड्यूल हेलोजन बेस्ड हेडलैम्प्स है। साथ में साइड इंडिकेटर वगैरह यहाँ पे आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं, जिसमें नाइट की जो विजिबिलिटी है बहुत ही शानदार आपको इसके अंदर रहने वाली है। इसके साथ देखें तो यहाँ पे आपको नीचे की साइड यहाँ पे आप फॉग लैम्प का ऑप्शन दे रखा है, जहाँ से आप आफ्टर मार्केट इसके अंदर लगवा सकते हैं। बम्पर की बात करूँ तो यहाँ पे आपको थ्री पीस बम्पर इसके अंदर यूज़ किया हुआ है, जो कि अगेन एक अच्छी चीज़ टाटा ने यहाँ पे दी है। अब बात करें दोस्तों इसके ड्राइवर साइड की, तो ड्राइवर साइड का लुक देखें तो काफ़ी शानदार लुक यहाँ पे आपको निकल के आते हैं। दो बड़े आरवीएम आपको देखने मिल जाते हैं, जो कि बैक साइड बैक का व्यू देखने के लिए काफ़ी आपकी मदद करता है। साथ में यहाँ पे आपको रेडियम वगैरह फ्रंट में इस तीनों साइड में आपको रेडियम का लगा हुआ लगा हुआ आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे सी अल्ट्रा सी एक्स की बैजिंग वगैरह भी यहाँ पे आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आप कंप्लीट भी देख सकते हैं। अब चलने के लिए यहाँ पे आपको डुअल डुअल स्टेप दिए हुए हैं, जहाँ एंटी स्किड टाइप के डुअल स्टेप यहाँ पे आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। मैं बात करूँ इसके टायर की, इसके अंदर जो टायर है नाइन आर ट्वेंटी के टायर यहाँ पे आपको दे देखने को मिल जाते हैं, जो कि सोलह प्लाई रेटिंग के साथ आपको इसके अंदर यूज़ किए हुए हैं। फ्रंट में आपको सस्पेंशन की बात करूँ तो यहाँ पे आपको पैराबोलिक लीक स्प्रिंग यहाँ पे आपको फ्रंट के अंदर देखने को मिल जाती है, जो कि ड्यूल एक्टिंग शॉक अब्जॉर्बर के साथ आपको दिया हुआ है, जो कि आपकी जो राइड रहती है काफ़ी कंफर्टेबल यहाँ पे आपको बना देती है। साथ में यहाँ पे आप देखें तो यहाँ पे आपको साइड इंडिकेटर, यहाँ पे आपका एयर फिल्टर की असेंबली देखने मिल जाती है। स्नॉर्कल की बात करें तो काफ़ी हाई माउंटेड स्नॉर्कल यहाँ पे आपको दिया जाता है, जो कि आपकी कहीं ना कहीं इंजन की जो लाइफ है उसको कहीं ना कहीं आपकी इंक्रीज़ करता है।
अब बात करें इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी की तो यहाँ पे आपको 160 लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है और 25 लीटर की डेफ टैंक यहाँ पे आपको इसके अंदर दिया जाता है। अब बात करें दोस्तों इसके लोड बॉडी की तो यहाँ पे आपको 17 फीट 20.2 फीट 22.3 फीट और 24 फीट के तीन चार ऑप्शन के साथ आपको ये अवेलेबल हो जाती है। वहीं बात करें पीछे के सस्पेंशन की तो पीछे पीछे की साइड आपको semi elliptical multi leaf spring इसके अंदर यूज़ किया हुआ है, जो कि हेल्पर स्प्रिंग के साथ आपको देखने को मिल जाती है। काफ़ी हैवी ड्यूटी यहाँ पे स्प्रिंग सस्पेंशन आपको देखने को मिल जाता है। वहीं बात करूँ दोस्तों इसके चेसिस साइज़ की तो यहाँ पे आपको 220 सौ एम एम इंटू बीस इंटू सात एम एम की चेसिस के साथ आपको ये देखने को मिल जाता है। काफ़ी हैवी ड्यूटी चेसिस इसके अंदर यूज किया हुआ है। वहीं बात करें इसे ग्राउंड क्लियरेंस की तो यहाँ पे आपको 245 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है। ग्रेडेबिलिटी की बात करूँ तो यहाँ पे आपको 26 परसेंट की ग्रेडेबिलिटी आपको देखने को मिल जाती है। पीछे का ओवरऑल लुक देखें तो कुछ इस तरह का है। यहाँ पे आपको हेलोजन बेस्ड, यहाँ पे आपको टेलेंस देखने को मिल जाते हैं, साथ में पांच रिवर्स पार्किंग सेंसर आपको देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पे रियर के साइड are U P D यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है, जो कि सेफ्टी के लिहाज से देखा जाए तो काफ़ी अच्छी चीज़ यहाँ पे टाटा ने इसके अंदर प्रोवाइड करवाई है। यहाँ देखिए पीछे की साइड यहाँ पे आपको स्पेयर व्हील का ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, जो जो कि एकदम पीछे की साइड रखा गया है, जहाँ से driver in case of emergency easily यहाँ पे आपको रिमूव वगैरह कर सकता है और अपने आसानी से टायर वगैरह फिटमेंट कर सकता है। तो साइड का ओवरऑल लुक देखें तो कुछ इस तरह का है। व्हील बेस की बात करूँ तो यहाँ पे आपको चार व्हील बेस के अंदर आती है, उनतालीस सौ बीस एम एम, पैंतालीस सौ तीस एम एम, उनचास सौ बीस एम एम और तिरपन सौ एम एम के अंदर आपको ये व्हील बेस के अंदर आपको देखने को मिल जाती है। जी बी डब्ल्यू की बात करूँ तो यहाँ पे आपको सोलह हज़ार एक सौ चालीस के जी का जी बी डब्ल्यू देखने को मिल जाता है। पेलोड की बात करें तो यहाँ पे आपको इसके अंदर लगभग ग्यारह टन के आसपास इसके अंदर पेलोड यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बात करें एवरेज की तो यहाँ पे आपको इस गाड़ी के अंदर लगभग साढ़े छः से सात लीटर का एवरेज यहाँ पे आप इसके अंदर आसानी से निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे जो नॉर्मल जो मेंटेनेंस वगैरह रहता है, यहाँ पे आपको केबिन को आगे की साइड यहाँ पे आप टिल्ट कर सकते हैं और ईजिली यहाँ पे आपको मेंटेनेंस वगैरह कर सकते हैं। अब चलते हैं दोस्तों इसके अंदर की साइड में देखिए तो कुछ अंदर की साइड क्या क्या फीचर्स है वो अपन जान लेते हैं। यहाँ पे आप ड्राइवर डोर ओपन करते हैं, ड्राइवर डोर को आप लॉक अनलॉक कर सकते हैं। यहाँ पे देखें तो यहाँ पे आपको वार्निंग लाइट्स वगैरह देखने को मिल जाती है और साथ में यहाँ पे आपका बोतल होल्डर, डॉक्यूमेंट्स होल्डर वगैरह देखने को मिल जाते हैं। साथ में यहाँ पे आपका ग्लास को रोल अप डाउन करने के लिए यहाँ पे आपको लीवर देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपका डोर का अनलॉक वगैरह यहाँ पे इजीली कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह का सेटअप यहाँ पे आपको डोर के ऊपर देखने को मिल जाता है। ड्यूल स्टेप यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं, जहाँ से आप इजीली इस गाड़ी के अंदर चढ़ सकते हैं, इंटर एग्जिट कर सकते हैं। यहाँ पे आपका एक्सीलेटर, ब्रेक और क्लच पेडल यहाँ पे आपको इसके अंदर दिया हुआ है। जब बात आती हो तो कंफर्ट की, तो अल्ट्रा का नाम सबसे पहले आता है टाटा के अंदर। तो टाटा ने इसी हिसाब से इसको बनाया है। ड्राइवर की जो कंफर्ट है उसका बहुत ज़्यादा ध्यान रखा गया है। सीट की बात करूँ तो यहाँ पे आपको अपने हाइट और वेट के हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छा थाई सपोर्ट, काफ़ी आपका साइड सपोर्ट देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पे आपको सीट बेल्ट देखने को मिल जाते हैं और ये जो कि फिक्स टाइप के यहाँ पे आपको हेडरेस्ट वगैरह यहाँ पे इसके अंदर दिए जाते हैं।
इसके अलावा बात करूँ दोस्तों इसके स्टेयरिंग की, तो यहाँ पे आपको इसके अंदर पावर स्टेयरिंग इसके अंदर यूज़ किया हुआ है, जो कि टिल्ट एंड टेलीस्कोप टाइप का यहाँ पे आपको स्टेयरिंग व्हील देखने को मिल जाता है, जो कि फोर स्पोक स्टेयरिंग व्हील है। इसके अंदर आपको टाटा का लोगो और हॉर्न का ऑप्शन आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है, जहाँ पे आप इजीली इसके अंदर गाड़ी को चला सकते हैं। यहाँ पे आप इसको अपने स्टेयरिंग को अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपका हेडलाइट्स और वाइपर्स के कंट्रोल्स देखने मिल जाते हैं। ये बात करें इसके दोस्तों इसके क्लस्टर मीटर की, यहाँ पे आपको डिजिटल और एनालॉग टाइप का यहाँ पे आपको डिजिटल क्लस्टर मीटर देखने मिल जाता है, जिसमें RPM meter, temperature meter, speedometer और फ्यूल टैंक वगैरह की ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने मिल जाते हैं। साथ में आपकी गाड़ी कितनी चली है, गाड़ी में कितना फ्यूल है और गाड़ी गाड़ी साथ में गियर शिफ्ट एडवाइज़र वगैरह यहाँ पे आपको इसके अंदर दिए हुए हैं। यहाँ पे आपका इमरजेंसी स्विच वगैरह देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको स्टैंडर्ड टाइप का म्यूजिक सिस्टम देखने को मिल जाता है और यहाँ पे दो इसको मोड में चेंज करने के लिए यहाँ पे आपको हैवी और लाइट मोड यहाँ पे आपको इसके अंदर दिए जाते हैं। यहाँ पे आपका बोल ब्लोअर को कंट्रोल्स वगैरह कर सकते हैं और यहाँ पे आपको ब्लोअर के वेंट्स, चार वेंट्स वगैरह यहाँ पे आपको इसके अंदर दिए हुए हैं। यहाँ पे आपका हेडलाइट लेवल और हेडलाइट्स के कंट्रोल्स वगैरह यहाँ पे आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको सेंटर, यहाँ पे डैशबोर्ड माउंटेड, यहाँ पे आपका गियर लीवर देखने को मिल जाता है, जो कि आपको केबन को वॉक थ्रू बना देता है। यहाँ पे आप इजीली गियर वगैरह इसके अंदर आसानी से आप शिफ्ट कर सकते हैं। एक नॉर्मल कार की तरह आप गियर वगैरह शिफ्ट कर सकते हैं, ज़्यादा इसमें एफर्ट लगाने की आपको ज़रूरत नहीं रहने वाली है। आगे की साइड देखें तो यहाँ पे आपका यूएसबी चार्जर, लॉकेबल ग्लो बॉक्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। काफ़ी स्पेसियस, यहाँ पे काफ़ी स्पेस, ऊपर की साइड भी स्पेस देखो काफ़ी अच्छा खासा स्पेस देखने को मिल जाता है। को ड्राइवर की साइड भी आपको स्पेस देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके अलावा दो लोग आसानी से इसके अंदर बैठ सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ बोतल होल्डर वगैरह, डॉक्यूमेंट्स वगैरह साथ में यहाँ पे आप रख सकते हैं। कुछ इस तरह का सेटअप यहाँ पे आपको दिया जाता है। पीछे की साइड यहाँ पे आपको स्लाइडिंग डोर के साथ, साइड स्लाइडिंग ग्लास के साथ यहाँ पे आपको फिर रियर विंडो देखने मिल जाती है। यहाँ पे आपका बोतल होल्डर, पार्किंग लीवर, नीचे की साइड यहाँ पे दोनों का स्पेस देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपका बोतल होल्डर वगैरह देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे भी आपको स्पेस वगैरह यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। ऊपर की साइड देखें तो यहाँ ऊपर भी, भी आपको सनवाइजर, ड्यूल सनवाइजर देखने को मिल जाते हैं। ऊपर की साइड से ऊपर की साइड यहाँ पे आपको ग्लो बॉक्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं, जो कि छोटा मोटा सामान वगैरह यहाँ पे आप रख सकते हैं। यहाँ पे आपको एलईडी लाइट देखने को मिल जाती है, पुश बटन के साथ आती है। यहाँ पे आप जैसे लाइट को प्रेस करते हैं तो लाइट वगैरह ओपन व क्लोज हो जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का सेटअप यहाँ पे आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर अपन ने सारी इन्फॉर्मेशन कवर करने की कोशिश करी है। अगर दोस्तों कुछ इन्फॉर्मेशन रह गई हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।